नमस्कार, हिन्दी डिक्टेशन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दैनिक जागरण संपादकीय खतरनाक संगठन डिक्टेशन शुरू होगा पाँच सेकंड बाद। अपनी संदिग्ध गतिविधियों के कारण एक लंबे समय से विभिन्न एजेंसियों के निशाने पर चल रहे संगठन पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी पीएफआई के ठिकानों पर देशव्यापी छापों के बाद यह तथ्य सामने आने पर हैरानी नहीं कि उसे विभिन्न देशों से अनुचित तरीके से जो चंदा मिल रहा था, उसका गलत इस्तेमाल किया जा रहा था। चिंता की बात केवल यह नहीं कि पीएफआई विदेशी चंदे को स्थानीय चंदे के रूप में दर्शा रहा था, बल्कि यह भी है कि उसके तमाम सदस्य देश विरोधी गतिविधियों में शामिल दिख रहे थे। इसी कारण पिछले दिनों उसके सौ से अधिक सदस्यों को गिरफ्तार किया गया। यह संगठन कानून के शासन के साथ किस तरह शांति व्यवस्था के लिए खतरा बन चुका है, इसका प्रमाण अपने यहाँ पड़े छापों के विरोध में केरल में बुलाए गए बंद के दौरान की गई उसके लोगों की हिंसा से मिलता है। इस हिंसा से एक तरह स्वतः प्रमाणित हो गया कि इस संगठन के इरादे नेक नहीं। इस संगठन पर आतंकी गतिविधियों में लिप्त होने के आरोप न जाने कब से लग रहे हैं। इसी कारण कई राज्य उस पर पाबंदी लगाने की संस्तुति कर चुके हैं। पीएफआई अपना उद्देश्य कुछ भी बताए, यह किसी से छिपा नहीं कि उसकी गतिविधियाँ उसे कटघरे में खड़ा करती हैं।
एक तथ्य यह भी है कि खुद केरल सरकार उच्च न्यायालय के समक्ष यह कह चुकी है कि पीएफआई प्रतिबंधित आतंकी संगठन सिमी का बदला हुआ रूप है। पीएफआई पर जैसी अराजक और आतंकी गतिविधियों में लिप्त होने के गंभीर आरोप लगे हैं, उन्हें देखते हुए उसे प्रतिबंधित करने पर गंभीरता से विचार किया जाना चाहिए, क्योंकि वह लोकतांत्रिक तौर तरीकों का सहारा लेकर लोकतंत्र को ही नष्ट करने का काम कर रहा है। पीएफआई अपनी छात्र शाखा और राजनीतिक शाखा बनाकर जिस तरह देश के अधिकांश राज्यों में सक्रिय हो गया है, वह शुभ संकेत नहीं। इसलिए और नहीं, क्योंकि विभिन्न राज्यों में छोटे दल उसकी राजनीतिक शाखा के सहायक बन गए हैं। वास्तव में इसी कारण कई संगठन उसके समर्थन में बोल रहे हैं। पीएफआई की हरकतें यही बताती हैं कि वह एक ऐसी विष बेल है जिसकी जड़ें काटने में देर नहीं की जानी चाहिए। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि पीएफआई का हाथ न केवल नागरिकता संशोधन कानून विरोधी देशव्यापी हिंसा के साथ हिजाब के खिलाफ हुए अराजक प्रदर्शनों में दिखा, बल्कि अन्य ऐसी घटनाओं में भी जिससे इस नतीजे पर पहुँचने के अलावा और कोई उपाय नहीं कि वह आतंकी संगठनों सरीखी विषाक्त विचारधारा से लैस है। यह सही है कि आज के समय में ऐसे संगठन प्रतिबंधित किए जाने की स्थिति में नए नाम से, नए सिरे से संगठित हो जाते हैं, लेकिन उनकी कमर तोड़ने के लिए यह आवश्यक है कि उन्हें पूरी तरह बेनकाब कर प्रतिबंधित किया जाए। डिक्टेशन कंप्लीट छह मिनट में पूरा हुआ है।
डिक्टेशन के जो कठिन वर्ड हैं वो इसी वीडियो के साथ अटैच कर दिए जाएंगे, अदरवाइज आप शॉर्ट वीडियो में देख सकते हैं, ऑलरेडी बारह बजे अपलोड किए गए थे रात में। ठीक, जो वर्ड्स जोड़कर बोले जाते हैं उनको आप उसी तरह जोड़कर लिखने की कोशिश करिए और पेंसिल को बहुत या पेन को बहुत हार्ड हाथों से मत पकड़िए, बहुत जकड़ के मत पकड़िए। ठीक, हल्के हाथों से पकड़ेंगे तो आप जब स्पीड थोड़ी बढ़ती है तो भी आप उस वर्ड को लिख पाएंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.